Hello my dear friend, you are again welcome to PLC microcontroller and SCADA video lecture. So again I would like to say PLC का सभी वीडियोस अपलोड हो गए हैं, तो अगर आप नहीं देखे तो please go on a playlist, playlist description में पड़ा हुआ है, उसको देख लें। Microcontroller का वीडियोस अपलोड हो रहा है। तो टुडे हम पढ़ने वाले हैं थर्ड चैप्टर का art, architecture of microcontroller, architecture of 8051 microcontroller के हम Architecture देखेंगे। तो देखिए Architecture हो या Block Diagram, अभी इससे पहले का वीडियो जो हम पिन, अ, पिन डायग्राम बताए थे, उसमें पिन डायग्राम को ये ब्लॉक जो हम पिन डायग्राम बताए थे उसको Block Diagram में बस इसने क्या किया, कन्वर्ट कर दिया। तो ये हम Block Diagram के नाम से जानते हैं। तो देखिए इसको पढ़ते हैं, यही Architecture है 8051 microcontroller का। तो सबसे पहले सीपीयू, आप जानते हैं जब आप PLC पढ़ रहे थे उसमें भी सबसे पहले सीपीयू आया था। CPU is the main part of I can say brain of microcontroller for any, any मतलब कोई भी चीज़ हो अगर वो डिजिटल है तो उसमें सीपीयू मेन होगा। उसके बाद गाइस देखिए इंटरप्ट आता है, इंटरप्ट आ, आगे जाके हम बताएँगे, इसके लिए तो एक पूरा टॉपिक ही पड़ा मतलब पड़ा हुआ है आगे, इंटरप्ट क्या होता है, एक्सटर्नल इंटरप्ट क्या होते हैं, तो आगे हम थ्योरी में आपको बताएँगे, समझाने की कोशिश करेंगे इंटरप्ट क्या होता है। उसके बाद आप जानते हैं microcontroller में फोर के बी का रोम होता है डाटा स्टोर करने के लिए, 128 बाइट का रैम होता है, क्यों सॉरी वो, अम, जो फोर के बी का डा-, ये रोम होता है ये प्रोग्राम का प्रोग्राम, प्रोग्राम मेमोरी होता है जो कि प्रोग्राम को स्टोर करता है, और 128 बाइट का रैम होता है जो कि डेटा, डेटा को स्टोर करता है। Timer हमने पिन डायग्राम में बताया Timer का यूज़ क्या होता है। Timer इससे पहले PLC में बहुत अच्छे से Timer के each and every things, on delay timer, off delay timer, retentive timer हमने बताया। तो आपने नहीं देखा तो प्लीज़ पहले की वीडियो देखिए। मैं बार बार जोर क्यों देता हूँ कि पहले की वीडियो आप देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। उसके बाद जब हम पिन डायग्राम पढ़ा रहे थे तो आपको एक्सेलरेटर, एक्सेलरेटर है जो कि कल क्लॉक पल्स प्रोवाइड करता है microcontroller के ऑपरेशन के लिए। फिर से बस कंट्रोल, देखिए हाँ, कुछ कम्युनिकेशन करने के लिए, मतलब इनके बीच में कम्युनिकेशन करने के लिए हमें, अ, एक कम्युनिकेशन करने के लिए एक बसेस की ज़रूरत होती है, जो कि PLC में भी था, इसमें भी था। तो कंट्रोल बस होती हैं। इनपुट आउटपुट पोर्ट आप पढ़े ही थे पिन डायग्राम में, चार इनपुट आउटपुट पोर्ट होते हैं, सबके अलग-अलग, अ, मतलब वर्किंग एंड वर्किंग होते हैं। तो प्लीज़ पहले का वीडियो देखिए, उसके बाद आइए, बहुत ही अच्छा लगेगा। कुछ है ही नहीं, मतलब Architecture में है क्या, और सीरियल ये भी बसेस हैं जो कि डा-, डेटा या कम्युनिकेशन प्रोवाइड करती हैं। उसके बाद चलते हैं हैंड रिटन नोट्स में। देखिए हैंड रिटन नोट्स में भी सेम वही है, Architecture of 8051 microcontroller। तो जो हम आपको अभी पिक में दिखा रहे थे वही सेम थिंग है। देखिए क्या है, सबसे पहले हमने सीपीयू को बताया कि जो मेन पार्ट होता है, उसके बाद इंटरप्ट आते हैं, इंटरप्ट एक्सटर्नल होते हैं इंटरप्ट। उसके बाद फोर के बी का रोम होता है, अ, और, और, मतलब प्रोग्राम का प्रोग्राम स्टोर करने के लिए। वन ट्वेंटी एट के बी का रैम होता है जो कि डाटा सेव करता है। Timer होता है, Timer और counter इनपुट होते हैं। फिर से एक्सेलरेटर होता है टाइम क्लॉक पल्स प्रोवाइड करने के लिए। बस कंट्रोल कम्युनिकेशन के लिए होता है। इनपुट आउटपुट पोर्ट का बहुत ज़्यादा मतलब प्रयोग होता है इंटरफेसिंग के लिए, और बस कंट्रोल ये भी कम्युनिकेशन के लिए होता है।
तो चलिए हम एक एक चीज़ को अब थ्योरी में देख लेते हैं। अगर आपके कोई आपके एग्जाम में आया कि Architecture बनाइए 8051 का, तो सबसे पहले तो ये फिगर मस्ट है, फिगर बनाएंगे, फिगर के लिए आई होप टू मार्क्स होगा। उसके बाद अब एक एक चीज़ को आप थ्योरेटिकली लिखेंगे तभी तो नंबर पाएंगे। So let's see what is central processor central processing unit. आप जानते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को सीपीयू के नाम जानते हैं, जो कि ब्रेन ऑफ microcontroller होता है, मतलब microcontroller का ब्रेन होता है। It monitor control all operation, it monitor and control, मतलब मॉनिटर करता है और कंट्रोल भी करता है जो भी ऑपरेशन हम दिए होते हैं, प्रोग्रामिंग किए होते हैं सीपीयू में। That perform microcontroller unit. CPU जान गए सीपीयू क्या होता है, ब्रेन होता है microcontroller का। उसके बाद अब आता है इंटरप्ट। उसके बाद इंटरप्ट आता है। देखिए interrupt is a sub sub routine, मतलब आएगा तो कैसे लिखेंगे, sub routine that are more important at time of operation in the case of emergency. मतलब अगर हमें जैसे हमारा कोई प्रोग्राम चल रहा है, जैसे हम microcontroller से किसी चीज़ को कंट्रोलिंग कर रहे हैं, जैसे हम ओवन में कुछ रख दिए हैं, जैसे ओवन नहीं मान के चलिए कोई इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री में बो, बोतल फील हो रहा है, राइट। जैसे इंडस्ट्री में बोतल फील हो रहा है, देखिए यहाँ हम अच्छे से बताते हैं, मतलब ये कोई इंडस्ट्री है, इसमें बोतल फील हो रहा है, जैसे पेप्सी फील हो रहा है, लेकिन अब उसी समय हमें पता चला कि नहीं, जो टाइमिंग है थोड़ा ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि कुछ कारण का टाइमिंग मतलब हमें बढ़ाना पड़ेगा। तो उस समय हमें तुरंत ऑपरेशन इमरजेंसी में मतलब microcontroller को एक इंटरप्ट, इंटरप्ट मतलब जानते हैं कोई भी काम में बाधा आना, तो वो जो बाधा मतलब उसका टाइमिंग पहले से फिक्स है कि पंद्रह सेकेंड लग रहा है बोतल को भरने के लिए, लेकिन हम एट द टाइम अगर प्रोग्रामिंग चेंज करें कुछ और, अगर ऑपरेशन बोतल को छोड़कर अगर मान के चलिए, मान के चलिए जो स्पीड है कन्वेयर बेल्ट का जिस पे बोतल आ रहे हैं वो स्पीड धीरे हो गया है, तो अगर हम स्पीड तेज़ करेंगे तो वो एक इंटरप्ट होगा, क्योंकि इसको छोड़ के अब स्पीड को बढ़ाएगा। तो इंटरप्ट वही होता है जब कोई ऑपरेशन चल रहा है उसके बीच में कोई चीज़ आ जाए। जैसे और फॉर एग्जांपल एक और चीज़ बता बता सकते हैं, जैसे आप सपोज व्हाट्सअप व्हाट्सअप या कोई मतलब यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, यूट्यूब पे वीडियोस देख रहे हैं, उसी समय मान के चलिए आपके दोस्त का कोई का फ़ोन आ गया, तो एक प्रकार का इंटरप्ट हुआ क्योंकि वो उसने बाधा डाला। आप अगर पढ़ाई कर रहे हैं आप या कोई भी चीज़ देख रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, उसी समय आपका दोस्त का फ़ोन है, तो दोस्त का फ़ोन क्या है, उस ऑपरेशन जो आप ऑपरेशन यूट्यूब पे वीडियोस देख रहे हैं तो वो एक ऑपरेशन हो गया, उस ऑपरेशन में आपके फ्रेंड ने फ़ोन किया तो क्या है, एक प्रकार का इंटरप्ट है। तो इंटरप्ट क्या लिखेंगे, interrupt is a sub routine that are more important at the time of operation in the case of emergency. Emergency के केस में कोई भी ऑपरेशन को मतलब परफॉर्म करना जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसे इंटरप्ट के नाम से जानते हैं, राइट। तो ये इंटरप्ट हो गया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सेकंड था इंटरप्ट, थर्ड है मेमोरी। तो मेमोरी इसके पहले भी हमने बताया कि मेमोरी दो प्रकार की होती है, एक प्रोग्राम मेमोरी जो कि डाटा स्टोर मतलब स्टोरेज के लिए होती है, एक डाटा के लिए, एक प्रोग्राम के लिए। जो प्रोग्राम मेमोरी होता है microcontroller में वो फोर के बी का रोम होता है, और जो डाटा मेमोरी होता है वो ट्वेंटी एट बाइट का होता है। आपको हम ये मतलब इसको याद करने के लिए बताया था, जिसमें ओ आए तो वो रोम के लिए हो गया, जिसमें ए आए वो डाटा मतलब रैम रैम।
तो 128 बिट का डाटा मेमोरी होता है और 4 के बी का रैम रैम रोम मेमोरी होता है, जो कि प्रोग्राम मेमोरी होता है, राइट। मेमोरी जान गए कि डाटा मतलब स्टोरेज के लिए होता है। उसके बाद बसेस, देखिए बसेस क्या होती है। Buses is a collection of wire which which works as communication channel. देखिए कोई तो कम्युनिकेशन, हमने जब Architecture हम PLC का बता रहे थे तो हम बताया था कि बसेस जो होती हैं एक प्रकार की कलेक्शन ऑफ वायर है जो कि कम्युनिकेशन प्रोवाइड करती हैं, medium for transfer of data. Data transfer करने के लिए कुछ तो चाहिए microcontroller में, वो होती हैं बसेस। बसेस दो प्रकार की होती हैं, उसमें भी हमने बताया था PLC में। PLC में एक कंट्रोल बस अधिक थी, इसमें दो बसेस हैं, एड्रेस बस और डेटा बस। तो देखिए एड्रेस बस क्या होता है यहाँ पे देखिए microcontroller में। Address bus it is use to address memory location. Memory location मतलब मेमोरी लोकेशन, कोई भी हम प्रोग्रामिंग दे रहा है तो हमें तो मेमोरी लोकेशन चाहिए ना कि हमें कहाँ से डेटा को ट्रांसफ़र करना है सीपीयू से। देखिए the it is use to address location and transfer the address from CPU of memory to microcontroller. मतलब सीपीयू के किस एड्रेस से microcontroller को आ, मतलब एड्रेस भेजना है, ट्रांसफ़र करना है, क्या लोकेशन है, तो उसके लिए हम एक बसेस का यूज करते हैं और वो बसेस का नाम है एड्रेस बस। एड्रेस बस जो होता है सिक्सटीन बीट एड्रेस बस होता है। दीज आर सिक्सटीन बीट, मतलब ये कितने बीट का होता है, सिक्सटीन बीट का होता है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पॉइंट जो कि डेटा बस है। डेटा बस जो होता है एट बिट का होता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ये एड्रेस बस होता है वो सिक्सटीन बिट का होता है। हमने पिन डायग्राम जब हम पढ़ा रहे थे तो आपको बताया था कि क्यों सिक्सटीन बिट का होता है, क्योंकि जो पी जीरो पोर्ट होता है और शायद पी पी जीरो पोर्ट और P four P four port होता है, वो दोनों को दोनों को इनेबल बिट जो होता है, पीछे जाके देखिएगा उसमें बताया क्यों एड्रेस भी सिक्सटीन बिट का होता है। अगर यहाँ पे बता देंगे तो गेम ही क्या हो जाएगा, <laughs> गेम जीरो हो जाएगा, गेम ओवर हो जाएगा। तो आपका सस्पेंस तो बना रहे क्यों सिक्सटीन बिट का होता है। आप पीछे की वीडियोस देखेंगे वहाँ आपको और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। देखिए डेटा बस जो होता है वो एट बिट का होता है और इसका यूज जो होता है carry the data particular operation, मतलब एक निश्चित ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए हम डेटा का कैरी करते हैं, किस बस का यूज़ करके, डेटा बस का यूज़ करके, राइट। उसके बाद आता है ऑक्सीलरेटर। ऑक्सीलरेटर को हम आपको बताया था जो कि clock clock call clock pulse provide करने के लिए किसी भी ऑपरेशन में यूज होता है। देखिए हम आपको इतने अच्छे से नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं कि आपको सैम्पल पेपर या कोई भी चीज़ खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप समझ गए हैं तो आपका तो नॉलेज गेन होगा ही, नॉलेज गेन होगा इसमें no doubt. As well as आपको अगर आप मतलब नोट्स लिख भी देते हैं जैसे हमने आपको प्रोवाइड कर रहे हैं तो आपके लिए सैम्पल पेपर भी तैयार हो गया। तो you can think in a both manner. आपका आ, अगर आप कंपटीशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो वो तो प्रिपरेशन हो ही रहा है, एज वेल एज आपका नोट्स भी प्रिपेयर हो रहा है for your upcoming exam, U P V T means जो भी है, यूपी polytechnic या कोई polytechnic. तो एक्सेलरेटर आप जान गए। उसके बाद input output port, input output port हम बताए थे कि सिक्सटीन मतलब फोर इनपुट आउटपुट पोर्ट होते हैं जो कि बाई डायरेक्शनल होते हैं। और ये क्यों यूज होते हैं, for interfacing the microcontroller to other device. मतलब microcontroller ये जो है इसको तो आ, जैसे ये इनपुट हो गया, इसको किसी चीज़ से तो हमें इंटरफेस करना है ना, microcontroller को जैसे मोबाइल से इंटरफेस करना है, तो इनपुट आउटपुट रहेगा तभी तो हम मतलब वायरिंग, वायरिंग या वाइंडिंग कुछ भी करेंगे। तो उसके लिए इनपुट आउटपुट पोर्ट जो होता है इंटरफेसिंग का काम करता है microcontroller to other device. तो आई होप आपको architecture of microcontroller 8051 में कोई भी डाउट बचा हो। अगर कोई भी डाउट बचा, बचा हो तो प्लीज़ कमेंट here. अगर कमेंट करेंगे तो हम आपके, अ, मतलब, अ, डाउट को, अ, डाउट को सुलझाने का कोशिश करेंगे। तो एक बार और हम बता देते हैं, देखिए यहाँ से 8051 microcontroller के जो, अ, ये Block Diagram या Architecture कह सकते हैं। सबसे पहले सीपीयू जो कि ब्रेन ऑफ microcontroller, उसके बाद इंटरप्ट हमने बताया, जैसे आप मोबाइल चला रहे हैं, व्हाट्सअप या यूट्यूब, कोई भी फ़ोन कर दिया जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इन मतलब उसको इंटरप्ट के नाम जानते हैं, बाधा। उसके बाद रैम मेमोरी होता है फोर के बी का, जो कि, अ, प्रोग्राम स्टोर करने के लिए होता है। ट्वेंटी, वन ट्वेंटी एट बिट का रैम होता है जो कि डेटा डेटा को स्टोर करता है। Timer जो होता है ऑन डिले या ऑफ डिले Timer प्रोवाइड करने के लिए होता है। एक्सेलरेटर जो होता है क्लॉक पल्स प्रोवाइड करता है। बस कंट्रोल क्या होता है, कंट्रोलिंग के लिए और कम्युनिकेशन के लिए होता है। जो इनपुट आउटपुट पोर्ट होता है वो इंटरफेसिंग करने के लिए होता है microcontroller को अदर डिवाइस से। और जो सीरियल पोर्ट होता है, जैसे यहाँ पे ट्रांसमीटर, आप अगर पिन डायग्राम पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि ये ट्रांसमीटर क्या होता है। ट्रांसमीटर मतलब ये कम्युनिकेशन, सीरियल कम्युनिकेशन है जो कि ट्रांसमीटर है और ये रिसीवर है। तो आई होप अब आपको बहुत ही अच्छे से मैंने इस वीडियो में समझाने की कोशिश किया कि मतलब Architecture क्या होता है, इस फिगर को आप बना सकते हैं। और Architecture में आई, आई होप कोई आपको डाउट बचा हो, और डाउट बचा भी हो तो again I am saying don't forget to comment here. So lastly I am also saying don't forget to share it, because share is really important for my, uh, my YouTube channel, because if you share then maybe my channel will grow and, uh, it will, uh, impact on me to make more videos. Thank you.